Samsung की तरफ से M-Series में बहुत ही सारे स्मार्टफॉन लाँच हो चुके हैं अब Samsung लेकर के आने वाला है अपना एक और दमागेदार M-Series का स्मार्टफॉन जो बहुत ही जादा बजट फ्रेंडली होने वाला है और उसका नाम है Samsung Galaxy M12 इसके बारे माँ बात करेंगे डिटेल में क्या क्या इसके स्पेसिफिकेशन्स और फीचर्स होने वाले हैं और क्या आपको इस स्मार्टफॉन खरीदना चाहिए या फिर नहीं तो चलिए हेलो दोस्तों स्वागत अब सभी कमारे YouTube चनल टैक मोजो में जहाँ होती है सीधी बात नो वकवास बिना दरीगे शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो को सबसे पहले हमेशा की तरह शुरू करते हैं इसके डिस्प्ले के साथ में तो यहाँ पर हम लोग को M12 के अंदर मिलने वाली है 6.7 इंचिस की IPS LCD डिस्प्ले यहाँ पर Corning Gorilla Glass का प्रोटेक्शन आपको नहीं देखने कुमलेगा नॉर्मल ग्लास होगा तो बहुत ही ज़्यादा समलकर आपको इस स्मार्टपॉन को यूज करना पड़ेगा उसी के साथ अगर कैमरा सेग्मेंट को देखा जाए जो काफी हद तक अच्छी फोटोज ले लेगा आपकी यहाँ अगर प्रोटेक्शन को देखा जाए तो Exxonus प्रोटेक्शन बहुत ही ज़्यादा कॉमन हो चुका है M-Series और A-Series के अंदर तो यहाँ पर भी Exxonus 850 प्रोटेक्शन हम लोगों को देखने को मिल जाता है यह 8-Series का प्रोटेक्शन है जो काफी हद तक आपको अच्छी परफोमेंस देदेगा आप नॉर्मल गेमिंग कर पाएंगे से स्मार्टफोन के अंदर और सबसे ज़्यादा खास बात है इसकी बैटरी तो यहाँ पर हम लोगों को M51 की तरह ही M12 के अंदर 7000 mAh की बैटरी देखने को मिलने वाली है जिसके साथ में आने वाला है 15W का फास्ट चार्जर 7000 mAh की बैटरी के लिए 15W का चार्जर थोड़ा सा लोग हो जाता यहाँ पर at least 20W का चार्जर हम लोगों को देखने को मिलना चाहिए था बर चलो ओके यहाँ पर 15W के चार्जर से काम चलाना पड़े काफी अच्छा स्मार्टफोन है अगर देखा जाए इसके और फीचर्स को या फिर और इसके स्पेसिफिकेशन को तो यहाँ पर हम लोगों को rear side में finger print sensor देखने को मिलता है इसकी जो body होने वाली है वो plastic में रहने वाली है और अगर memory card slot की बात की जाए तो इसके अंदर dedicated slot देखने को मिल जाता है और यह expandable है 512GB तक काफी अच्छी range है इसकी expand होने की तो यहाँ पर अगर variants की बात की जाए इस smartphone की तो यहाँ पर दो variant हम लोगों को देखने को मिल जाते है 332 और 464 के दो variant हम लोगों को देखने को मिलेंगे और अगर बात की जाए इसके price की तो यह smartphone launch होगा साड़े गया रहा या 12,000 रुपे की range में काफी affordable है काफी budget friendly यह smartphone होने वाला है आप इसे जरूर ले सकते हैं अगर आपका बहुत जादा heavy users नहीं है normal आप यूज करना चाहते है तो इस smartphone को बिलकुल चले लेना camera भी काफी अच्छा है performance भी काफी अच्छी मिलने वाली exonus का 850 आपको यहाँ पर project देखने को मिल जाता है और यहाँ पर उसके साथ ही 4GB variant है तो 4GB variant आपको ले लेना बिलकुल चाहिए तो दोस्तों यह था इसका पूरा का पूरा specifications और review तो अगर यह आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को like करना और चैनल को subscribe करना बिलकुल भी मत बूलना मैं मिलता हूँ आप से कुण नई धमाकेतार वीडियो के साथ में तब तक के लिए बाई बाई